प्रदान मंतरी नरेंद्रमोदी आयोध्या में दीपोसो कारिक्रम में तो हिस्सा लेंगे रामलला के दर्शन भी करेंगे लेकिन इस बार हनुमान गड़ी के दर्शन नहीं कर पाएंगे क्योंकि उसी दिन हनुमान जैन्ती है हनुमान जैन्ती के मौकर कारिक्रम नहीं है पू पूरों पर है क्योंकि देश के प्रधानमंत्री नरेन्वोदी तेश तारी को यानि छोटी दिवाली के दिन यहां आएंगे और देखिए हनुमान गड़ी के अंदर क्या तैयारी है इस पर खास बातचीत करने के लिए हमारे साथ आपको बता दें हनुमान गड़ी के मुख्य से देपता है स्रिवानवान जी महराज का जनम दिन है और जनम दिन के नौ दिन पूर्व से ही हम लोग बिधवत अखंड सीता राम नाम संकिर्तन रामचेत मानस का पार्ट आपके शामने में चल ला है बालमिकी रामाइन सुन्दर कांड पार्ट इसके साथ अन वैदिक मंत पार्ट रोचारन के साथ विदवत पूजन नौ दिन पहले से ही स्टार्ट हो जाता है उस दिन का नजारा कुछ अलग ही रहेगा क्योंकि उस दिन देश के सश्वी प्रधानमंत्री जी के द्वारा भगवान से राम का अगवानी करेंगे जो भगवान आम पुस्पक विमा रही है उस दिन इसलिए ये आने का कारकम नहीं रहेगा प्रधानमंत्री जी का वो सुरक्षा वेवस्था के भी होता है उस दिन मैंने आपको बताया कि हनवान गड़ी का मुख परवे हनवान जी का जनमुस्प और उस दिन विदवत पूजा पार्ट और तमाम सांस्कृत क कारकम तो इसमें मैं आभार वेक्त करता हूं मानिया प्रधानमंत्री जी को कि वो आएंगे आने के बाद जो है वहां से जाकी के द्वारा वहां जब राम की पैरी तक पहुंचेंगे ये कारकम है हमारे साथ आपको बता दे हनुमान गड़ी के मुख पुजारियां राजु अभान जी को ही हनुमान गड़ी को सौप कर गए थे अब मैं आपको ये देखे हैं हनुमान गड़ी के अब आपको मैं आयोध्या की तस्वीरें टॉप एंगल से दिखाना चाहूंगा ये आयोध्या है भगवान श्रीराम की नगरी यहीं दीपो सब कारकम होगा आप देख और खासकर धार्मिक स्टलो पर ये खास बात है आप देख सकते हैं दूर दूर तक आपको मंदिरी नजर आएंगे क्योंकि बगवान श्रीराम की नगरी है और हम हनुमान गड़ी में है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं खास तैयारी है इस पर्व को मनाने के लिए और जो अपने आप में एक वर्ल्ड रिकॉर्ड होगा केमरमेंन डेविड के साथ जबरकाश शर्मा